लॉस एक ऐसी चीज बन गई है आपकी लाइफ की जिसको आप डे बाय डे फेस करते जा रहे हैं, और हद तो यहाँ पे हो गई है कि आप इसको बार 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 फेस करके आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस वो डिक्रीज होता जा रहा है। और यहाँ कुछ भाई लोग तो डरने भी लग गए हैं, वो ट्रेड लेने से डरते हैं कि अगर मैं यहाँ पे लॉन्ग करूंगा तो कहीं ये नीचे ना जाए प्राइस, और अगर मैं शॉर्ट करूंगा तो प्राइसेस ऊपर ना चला जाए। तो इतना आपको बार बार लॉस फेस करना पड़ रहा है जिसकी वजह से आपका कॉन्फिडेंस जाता जा रहा है, और ये बहुत ही गलत चीज हो रही है आपके साथ। आपकी जो माइंड की कंडीशनिंग है ना वो गलत हो रही है। अगर आप अभी ठीक नहीं करेंगे ना तो बुल मार्केट आने पे भी आप नहीं कमा पाएंगे। तो इसको आपको अभी से ही सुधारना पड़ेगा। मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसी एक्सरसाइज देने वाला हूं, उसको स्ट्रेटेजी भी बोल सकते हो, जिसकी मदद से आप ये आपका जो कॉन्फिडेंस है ना उसको वापस रीगेन कर सकते हैं। और आपको करना चाहिए यहाँ पे, अगर नहीं करोगे तो बाद में बहुत बड़ी समस्याओं में उलझ जाओगे। तो ध्यान से देखना, बहुत ही जबरदस्त चीज बताने वाला हूं। देखो, आपको यहाँ पे आपका जो कॉन्फिडेंस है उसको बढ़ाने के लिए आपको बार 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 विन करना पड़ेगा। बोले तो जैसे आप 10 ट्रेड लोगे ना, उस 10 ट्रेड में आपके 7 ट्रेड तो विन होने चाहिए, मतलब थोड़ा बहुत प्रॉफिट लेके ही निकलो, लॉस में ना जाओ। उससे आपके या माइंड की कंडीशनिंग है ना वो बढ़िया हो जाएगी, और आपके माइंड में क्या सिग्नल जाएंगे कि हाँ मैं कर सकता हूँ। और अब से पहले क्या हो रहा है कि आप बार बार लॉस खाए जा रहे हो तो आपका ब्रेन ऐसे सिग्नल देगा कि यार मेरे से नहीं हो सकता, ये मेरे लिए नहीं बने। तो आपको वैसा वाला नहीं करना है, आपको इसको चेंज करना है। वो कैसे करेंगे, देखो सिंपल सी स्ट्रेटजी है। यहां आपको क्या करना है, जो मैं आपको स्ट्रेटजी बताने वाला हूं उसके 3 फायदे हैं। पहला फायदा तो ये है कि यहाँ पे आपको लिक्विडेशन का डर नहीं रहेगा, परेशान नहीं रहोगे लिक्विडेशन को लेकर कि यार लिक्विड ना हो जाए, बार बार उठ उठ के देखोगे नहीं, रात भर ऐसे नींद नहीं आती है कोई भाई लोगों को, वो नहीं होगा कि लिक्विड ना हो जाए मेरी पोजीशन, डर में नहीं जियोगे, ठीक है। पहली चीज होगी। दूसरा चीज यहाँ पे कि जो मैं आपको स्ट्रेटेजी बताऊंगा उन कॉइनों में बहुत ज्यादा वॉल्यूम रहेगी और आपके टीपी हिट होने के भी चांसेस बहुत ज्यादा हाई रहेंगे, या फिर प्रॉफिट में आने के चांसेस ज्यादा हाई रहेंगे। उससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस धीरे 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 गेन होता जाएगा और आप इस सिचुएशन से बाहर आने लग जाएंगे। और तीसरा फायदा यह है कि अगर मान लो आपको लगता है कि आपकी ये जो पोजीशन है वो गलत जाने लग रही है, तो मैं आपको उसका भी एक बहुत ही अच्छा रामबाण इलाज बताऊंगा जिससे आपको डरने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जो आपके साथ ये चीजें हो रही है ना कि बार बार आप लॉस खा खा के आपका कॉन्फिडेंस डिक्रीज होते जा रहा है और आप कर भी नहीं पाते हैं, ये वाली चीजें सोचते हैं कि यार मेरे से नहीं हो सकता है और डरने लग गए मार्केट से, तो ये चीजें हट जाएंगी और बुल मार्केट में आप बहुत तगड़ा प्रॉफिट लेके जाओगे। तो क्या करना है, देखो सिंपल सी चीज है। जैसे मान लो आप बाइनेंस यूज में लेते हो या Bybit यूज में लेते हो, तो दोनों एक्सचेंज में जो आपके सामने जो इंटरफेस आता है होम पेज पे, वहां पे जैसे 10 कॉइन होते हैं उनमें 2 कॉइन तो आपको देखने को मिलते हैं, एक तो बिटकॉइन हो गया, एक इथेरियम हो गया। उन दोनों को उठा दो, उनके बाद जो भी कॉइन आते हैं वहां पे जो आपको देखने को मिलते हैं, जैसे मार्केट पंप हो रहा है, डाउन जा रहा हो तब नहीं, ये स्ट्रेटेजी ओनली ऑन या लॉन्ग के लिए। और वैसे भी मार्केट अब ऊपर ही जाएगा, ज़्यादा नीचे जाने के चांसेस कम है, ऊपर जाने के ही चांसेस ज़्यादा है, तो आप शॉर्ट में मत फंसना, लॉन्ग को ही प्रेफर करना। तो क्या करना आपको, जैसे मान लो आपके सामने कॉइन आ गए, तो वो कॉइन पहले तो होने चाहिए वो टॉप 100 में, टॉप 100 के बाहर के कॉइन नहीं होने चाहिए। अगर टॉप 100 के बाहर के कॉइन है, वो प्रोजेक्ट अच्छा हो तो ही आपको उसको चूज करना है, नहीं ऐसे ही किसी को चूज नहीं करना है। टॉप 100 वाले कॉइन होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, कोई भी ऐसे एरे गेरे कॉइन आ जाते हैं, फिर वो बाद में बहुत तगड़ा डंप हो जाता है, तो आपको बहुत तगड़ा लॉस हो सकता है, तो वो वाली चीज़ को अवॉइड करना है। तो आपको क्या करना है, जैसे मान लो सपोज करो यहाँ डोज कॉइन चल रहा था अभी, Dogecoin यहाँ सामने आ गया आपके, ठीक है। तो सामने आ रहा है तो उसका मीन ये है सिंपल सा कि क्योंकि उसमें वॉल्यूम ज़्यादा है तब वो उसके जो यहाँ एक्सचेंज का होम पेज होता है फ्रंट, वहाँ पे वो आने लग रहा है, वहाँ पे कॉइन आता है तो उसका मीन क्या होता है कि वॉल्यूम ज़्यादा आ रही है इसमें, तो आपको उसको चूज करना है। चूज करके आपको क्या करना है, ओनली 2x से उसको लॉन्ग करना है। उससे क्या होगा, जो आपका लिक्विडेशन है वो हाफ पे आएगा, हाफ पे आएगा, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप परेशान नहीं होगे। जैसे मान लो आप 25x से करते हो या 50x से करते हो तो आपको बहुत ही क्लोज लिक्विडेशन देखने को मिलता है। उससे क्या होता है, आपके जो सेंटीमेंट है ना वो बहुत ही ऐसे अलग से हो जाते हैं। यहाँ पे आप पैनिक हो जाते हो या बहुत डर जाते हो कि कहीं मेरा लिक्विडेशन ना हो जाए। थोड़ा सा मार्केट में भी हलचल होता है, आप लॉस में सेल करना स्टार्ट कर देते हैं, तो बार बार लॉस लगना जाहिर है। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको थोड़ा यहाँ पे कॉन्फिडेंस बिल्ड करना पड़ेगा। 2x से क्या होगा, लिक्विडेशन का तो झंझट ही नहीं रहेगा कि इतना तो मार्केट नीचे जाने वाला नहीं है कि वो हाफ प्राइस हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या हुआ, आपकी एक टेंशन तो खत्म ही हो गई। और अगर फिर भी मान लो अगर वो नीचे आए जाता है, आपको लगता है कि जो आए जा रहा है आए जा रहा है, तो आपको क्या करना है, एक चीज हमेशा ध्यान में लेके चलनी है, वो है आइसोलेटेड मोड में आपको ट्रेड करना है, क्रॉस मोड में नहीं करना, आपको ओनली आइसोलेटेड मोड को चूज करना है, फिर वो पोजीशन ओपन करनी है। आइसोलेटेड मोड में करोगे तो वहां पे मार्जिन ऐड करने का ऑप्शन आता है। जैसे सपोज करो आपने $100 से डोज कॉइन को लॉन्ग किया और वो थोड़ा नीचे आ जाता है, तो आप उसमें अगर मान लो $40 या $30 भी ऐड कर देते हैं ना मार्जिन में, तो आपका लिक्विडेशन और नीचे चला जाएगा। तो आपको यहाँ पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं रहेगी, ना परेशान होगे। और यहाँ बात करते हैं प्रॉफिट की, तो प्रॉफिट देखो बहुत अच्छा हो सकता है। कैसे, जब मान लो वो बैंकर वॉल्यूम ले रहा है तो वो पंप तो हो गई, और पंप होगा तो जैसे मान लो आपको 2x से $10 $20 मिलते हैं तो भी आपके लिए रिवार्ड है। उससे क्या होगा, आपका जो कॉन्फिडेंस है ना वो इंक्रीज होगा, और धीरे धीरे आपका इस तरीके से कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा तो आपकी डिसीजन पावर है ना वो इंक्रीज होगी। जो आप बार बार लॉस खा खा के आप अपने कॉन्फिडेंस को बहुत नीचे ले जा चुके हैं ना, उसको रीगेन कर पाओगे। अगर नहीं कर पाओगे तो बाद में आप जो बुल मार्केट में ना लिक्विड हो जाओगे या सही से ट्रेड नहीं कर पाओगे, क्योंकि पास्ट के इमोशंस आपसे कनेक्टेड रहेंगे, तो उनको हटाना यहाँ पे बहुत जरूरी है ताकि बुल मार्केट में आप अच्छा प्रॉफिट बना सको। तो ये बहुत ही सिंपल सी स्ट्रेटजी है या बोलो तो एक्सरसाइज है, इसको आप करिए 10 दिन तक, 1 महीने तक, 2 महीने तक। 2x में कुछ ज़्यादा यहाँ पे डरने की जरूरत नहीं रहती है, ना ही आपको रात भर तक जागने की जरूरत रहेगी कि देख देख के यहाँ पे वो करते रहेंगे कि यहाँ टेंशन में रहेंगे कि यार मेरा लिक्विड ना हो जाए ये वगैरह, ऐसी चीज़ें नहीं होंगी। और उससे आप अपना कॉन्फिडेंस इंक्रीज करके फिर धीरे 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 आपका लेवरेज भी इंक्रीज कर सकते हैं, धीरे धीरे आप बढ़िया तरीके से ट्रेड भी ले सकते हैं। और ये स्ट्रेटजी मैं पहले भी बताया हुआ हूँ और ये वापस से बता रहा हूँ ताकि आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होए। सच में काम करती है, मैं बहुत टाइम पहले से इस पे काम कर रहा हूँ और सच में अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। अगर आपके अगेंस्ट चली जाए, जैसे मान लो ट्रेड आपने लॉन्ग करा और नीचे जाया जा रहा है, तो टेंशन नहीं लेना है, थोड़े बहुत लॉस में आपको यहाँ पे पैनिक नहीं होना है, वो पंप हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत वोलेटाइल भी रहता है ना तो भी डरने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपके पास मार्जिन ऐड करने का ऑप्शन रहता है। और बस ध्यान यहाँ पे ये रखना कि यहाँ अभी है ना शॉर्ट में मत फंसना, लॉन्ग वाली डायरेक्शन ही रखना। और ये स्ट्रेटेजी स्पेशली लॉन्ग्स के लिए है। तो I hope इस वीडियो में आपको बहुत ही जबरदस्त चीज बताऊं वो समझ में आई होगी। अगर इस वीडियो में आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.